यार मेरे से ज़्यादा कंसिस्टेंट तो ये रियलमी वाले हैं। मतलब फ़ोन पे फ़ोन लॉन्च किए ही जा रहे हैं। आओ। इंजेक्शन लगवाया था, परसों अभी तक पेन कर रहा है यार। So hello guys welcome back to my another video मेरा नाम है रोहन एंड आप देख रहे हो Techy R और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme की तरफ़ से आने वाले एक नए स्मार्टफ़ोन के बारे में। मतलब डायरेक्ट Realme की तरफ़ से नहीं, नार्जो की तरफ़ से वो एक स्मार्टफ़ोन इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाला है, जिसका नाम है Realme Narzo 70x 5G जो कि यही twenty fourth of April Indian market में लॉन्च कर दिया जाएगा। एंड ये आपको ऑफिशियली ऑनलाइन स्टोर्स पर ही देखने को मिलेगा because Narzo mostly online ही हमको मिलता है। कई कई जगह पर आपको ऑफलाइन भी मिल सकता है बट मेजरली ये स्मार्टफोन आपको ऑनलाइन ही मिलने वाला है। अब ठीक है, फ़ोन अच्छा है, 5G है एंड अंडर ट्वेल्व थाउज़ेंड भी है, सो ठीक है, मतलब अच्छा है। बट यहाँ पे एक छोटी सी दिक्कत भी है, उसके बारे में हम बात करेंगे एंड में रियलमी की भी थोड़ी सी क्लास लगाएँगे। सो यार जल्दी से वीडियो को करते हैं शुरू एंड शुरू करते हैं डिज़ाइन एंड बिल्ड के साथ। सो डिज़ाइन में बताने लायक कुछ ज़्यादा खास है नहीं, वही रियलमी का टिपिकल डिज़ाइन इसमें भी आपको देखने को मिल जाएगा। बैक साइड पे वो बड़ा सा आपको कैमरा रिंग मिलेगी, उसमें आपको दो कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाएगा। फ्रंट साइड पर यहाँ पर आपको मिलने वाला है सिंगल पंच होल वाला कैमरा, प्लास्टिक की बैक रहेगी, प्लास्टिक का फ्रेम रहेगा। फ्रंट साइड पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। Type C charging port, 3.5 mm headphone jack and dual stereo speaker का भी सपोर्ट आपको इस फोन में देखने को मिलने वाला है। सो लुक है आप लोगों के सामने, मतलब देखने में यार क्या ही बोलूं, मैं पहले भी बहुत बार बता चुका हूं कि मुझे ये वाला मतलब लुक नहीं पसंद। आगे अब आप लोगों की चॉइस है, आपको हो सकता है पसंद हो तो वो अपना अपना देख लेना, ठीक है। आ जाते हैं आगे एंड बात कर लेते हैं अब ज़रा इसकी डिस्प्ले के बारे में। सो यहाँ पर इसमें आपको मिलने वाली है एक 6.72 इंच की फुल एच डी प्लस वाली डिस्प्ले। हाँ, पहले इनके लैंडिंग पेज पर उन्होंने एमोलेड भी मेंशन किया था, बट फिर वो हटा लिया था। एंड वैसे भी मुझे लगा ही था कि 12,000 में आपको AMOLED and high refresh rate एक साथ ये देना मतलब नहीं हो सकता था। सो वही चीज़ है कि यह इसमें आपको यहाँ पर एक I P S L C D display देखने को मिलने वाली है with 120 twenty hertz high refresh rate and उसी के साथ में 393 की पीपीआई भी देखने को मिल जाएगी। वाइड वन एल वन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा एंड समवेयर अराउंड 950 के इसमें आपको जो है इसका पीक ब्राइटनेस देखने को मिलने वाली है। सो डिस्प्ले ठीक है, बिगर है, मतलब बल्कि भी थोड़ी आपको फील हो सकती है, सिंगल हैंड यूज़ करने में दिक्कत आ सकती है, बट हाँ डिस्प्ले आपको अच्छी देखने को मिल जाती है हाई रिफ्रेश रेट के साथ में। ब्राइटनेस को भी लेकर कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है एंड प्राइसिंग को जस्टिफाई यहाँ पर ये कर देती है। सो डिस्प्ले से ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अब ज़रा बात कर लेते हैं इसके कैमरा सेटअप के बारे में। सो कैमराज में भी बताने लायक ज़्यादा कुछ है नहीं। बैक साइड में आपको ड्यूअल कैमरा सेटअप दिया गया है, जहां पर 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा रहने वाला है एंड 2 मेगापिक्सल का यहां पर इसमें आपको एक डेप्थ कैमरा देखने को मिलने वाला है। बैक कैमरा से आप 1080p में 30 FPS video recording कर सकते हो। फ्रंट कैमरा की बात करूँ तो सिंगल पंच होल कैमरा मिलने वाला है आपको यहाँ पर 8 मेगापिक्सल का। सो ये था इसका ओवरऑल कैमरा। बाकी यार कैमरा मैं कहूँगा कि आपको प्राइसिंग के अकॉर्डिंगली एवरेज सा ही देखने को मिलता है, ना ज़्यादा बुरा ना ज़्यादा अच्छा मैं यहाँ पर कहूँगा। बैक पे 50, फ्रंट पे 8, दो वाला बिल्कुल तो छोड़ दो, ठीक है। बात कर लेते हैं जरा बैटरी एंड चार्जिंग की। सो यहाँ पर उन्होंने थोड़ा सा अच्छा काम किया है because यहाँ पर इसमें आपको देखने को मिल जाती है पाँच हज़ार एम एच की एक बड़ी सारी बैटरी एंड उसके साथ में 45 वॉट का इन बॉक्स चार्जर। सो यार ठीक है, बैटरी एंड चार्जिंग दोनों इसमें आपको अच्छी देखने को मिल जाती है, ज़्यादा कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है, एक दिन आपका आराम से निकल जाएगा। चार्जिंग भी यहाँ पर इसमें आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। अब ज़रा बात कर लेते हैं इसकी परफॉर्मेंस की। सो गाइस इसमें आपको 5G processor देखने को मिलने वाला है जो कि होने वाला है MediaTek Dimensity 6100 plus वाला। इसमें आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा जो कि सिक्स एन एम की फैब्रिकेशन के ऊपर बेस्ड है, टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ की पीक क्लॉक स्पीड के साथ में आता है। बाकी गेमिंग एंड ग्राफिक को संभालने के लिए यहाँ पर आपको आम वाली G fifty seven M C two वाला जीपी देखने को मिल जाएगा, L P D D R four X वाली RAM and U F S two point two वाला स्टोरेज टाइप में मिलने वाला है। सो ठीक है, प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंगली आपको प्रोसेसर यहाँ पर अच्छा देखने को मिल जाता है, कोई दिक्कत परेशानी आपको यहाँ पर परफॉर्मेंस को लेकर भी नहीं होने वाली है। डेली टास्क ये फोन आपका ईजिली संभाल लेगा। सो यस, परफॉर्मेंस को लेकर इस पर हम ट्रस्ट कर सकते हैं। बाकी बात करते हैं कुछ और पॉइंट्स की। सो इसमें आपको मिलने वाला है Android 14 out of the box, उसी के साथ में Realme UI 5.0 जिसमें आपको ब्लोटवेयर्स तो काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं, बट कस्टमाइजेशन के भी काफ़ी ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। सो ये थी इसकी पूरी कहानी। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि ये स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है 24 अप्रैल को, जैसे कि हमने पहले बात की, 12,000 के अंडर आने वाला है, ये भी उन्होंने खुद से ही कंफर्म किया है। वेरिएंट्स की बात करूँ सो होप सो इसमें आपको तीन वेरिएंट देखने को मिल सकते हैं जो कि होने वाले हैं चार जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी, छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी एंड आठ जी बी साथ में एक सौ अट्ठाईस जी बी। अब अगर आपको इसकी स्पेसिफिकेशन ध्यान से सुनी होगी तो आपको पता चल गया होगा कि ये फ़ोन कोई और नहीं Realme 12X ही है। ये उसी का रीब्रांडेड वर्जन आपको नार्जो में देखने को मिलने वाला है। And most of the time यही होता है कि जो Realme में स्मार्टफोन आता है, वैसे मैं बता दूं कि 12X का जो प्राइस है वो है eleven thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी कि वो भी आपको 12,000 में देखने को मिलता है। एंड ये स्मार्टफोन अगर तो ये 12,000 में तो मतलब लॉन्च करने का फिर लॉजिक बनता ही नहीं है, फिर तो वही उनका चल ही रहा था। तो ये स्मार्टफोन अगर आपको अंडर 12,000 मिल रहा है, सो इसकी प्राइसिंग आपको ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये देखने को मिल सकती है। अगर इससे कम होती, मतलब कि दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तो वो वहाँ पर मेंशन करते अंडर इलेवन थाउजेंड, बट उन्होंने लिखा है अंडर ट्वेल्व थाउजेंड। सो यहाँ से ये चीज़ भी कंफर्म हो जाती है कि साढ़े ग्यारह हज़ार की रेंज में आपको स्मार्टफोन देखने को मिलने वाला है। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि जिस चीज़ को लेके मैं वीवो को काफ़ी क्रिटिसाइज़ करता हूँ, वही चीज़ Realme भी करता है। जो अपना ये फ़ोन लॉन्च करते हैं Realme में, उसे कम प्राइस में नार्जो में लॉन्च कर देते हैं, जो कि यार अगेन कस्टमर के साथ तो एक धोखा ही है ना। तो ऐसे में मतलब हम इनके फ़ोन्स ना ही खरीदें, वीवो की वी सीरीज़ ना खरीदें, टी की वेट कर लिया करें, Realme की हम कोई नंबर सीरीज़ ना खरीदें, उसके लिए हम नार्जो की वेट कर लिया करें। हाँ, एक ओप्पो है जिसने इस चीज़ में औकात नहीं दिखाई है। वैसे ओप्पो वालों को खुद ही नहीं याद रहता कि उनकी एक के सीरीज़ भी है जिसके में भी वो अच्छे फ़ोन लॉन्च करते हैं। मतलब दो साल के बाद कोई एक फ़ोन निकाल देते हैं के सीरीज़ में, उसके बाद वो भूल जाते हैं। बाकी ये जो चाइनीज़ ब्रांड है ना, ये सारे मिलके हमको ही पागल बना रहे हैं।
बाकी यार आप लोग बता सकते हो आपकी क्या राय है इस स्मार्टफोन के बारे में। लॉन्च हो जाएगा 24 तारीख को, जो भी प्राइसिंग होगी डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। तब तक के लिए आप बता कर जाना कि आपको स्मार्टफोन कैसा लगा, परचेज करना चाहोगे या नहीं। मेरी नजर में यार स्मार्टफोन डिसेंट है, डिस्प्ले अच्छी देखने को मिल जाती है, कैमरा काम चलाने लायक है, बैटरी से कोई दिक्कत नहीं होने वाली है एंड परफॉर्मेंस भी यहाँ पर आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी। सो ये थी इसकी पूरी कहानी। आप लोग अपनी राय जरूर से कमेंट सेक्शन में देकर जाना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलता हूं आप लोगों से अपनी अगली किसी और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।